Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपके Vivo Y91 model में यदि आपके इसमें earphone का लोगो आता है तो आप उसको किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों, मेरा सीधा सिद्धांत ये है कि मैं आपको क्लियर बताता हूं। दोस्तों, अगर आपके earphone का लोगो आता है तो कोई बता देता है इसको हटा दीजिए, आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। लेकिन मैं आपको दोस्तों इसमें कंप्लीट आपको इसका वेज बता देता हूँ ताकि आपके किसी भी मोबाइल में किसी भी जगह से अगर प्रॉब्लम आती है तो आप उसको आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो दोस्तों हम यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं अगर आपके earphone की लोगो आता है तो सबसे पहले तो क्या होता है, आप इस earphone जैक को अच्छे से क्लीन कीजिए और उसके बाद अगर आप नहीं होता तो एक बार इस ईयर यहाँ पर इस कनेक्टर को भी आप चेंज करके देख सकते हैं, इस सीसी बोर्ड को, ठीक है। सीसी बोर्ड को चेंज करने के बाद भी अगर earphone का लोगो आए या फिर इसी सीसी बोर्ड को आप रिपेयर करना चाहते हैं तो उसके बारे में भी हम डिटेल वीडियो इसमें जानेंगे। मतलब अगर इसमें कंप्लीट आपको वेज बता देता हूँ कि किस लाइन की वजह से हमारे यहाँ पर earphone का लोगो आता है, उस लाइन को हम समझ लेते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर ये है Vivo Y91 का सीसी बोर्ड। दोस्तों यहाँ पर मैं आप पर थोड़ा सा फोकस करना चाहूँगा कि यहाँ पर इसमें थोड़ा क्लियर नहीं था, इसलिए मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया था, ठीक है। थोड़ा सा इसमें जो सप्लाई होती है वो मैंने ड्रॉ किया था, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा यार, इसमें ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले देख सकते हैं ये हमारा earphone का जैक है। तो सबसे पहले ये वाला जो पॉइंट है, ठीक है, ये वाला पॉइंट होता है वो होता है हमारे इसमें, ये वाला पॉइंट है जो होता है हमारे इसका माइक का, earphone के अंदर जो माइक होती है उस माइक का होता है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये वाला इस, इसका ग्राउंड होता है। और उसके बाद में ये वाला है, ये वाला पॉइंट कौन सा है उसको जानते हैं। उससे पहले दोस्तों इधर वाला जो पॉइंट है ये वाला है हमारे earphone का लेफ्ट साइड का, ठीक है। ये है earphone का लेफ्ट साइड का और ये है हमारे earphone में राइट साइड की लाइन। जो राइट साइड में होता है वो राइट साइड में जो स्पीकर बजता है वो इस ये वाले लाइन से है, ठीक है, राइट। उसके बाद दोस्तों ये वाली लाइन है वो होती है डिडक्शन की लाइन। डी से इसको मैं लिख देता हूँ, डिडक्शन मतलब डिडक्ट करती हैं। यह जब हमारा earphone कनेक्ट होता है तो इस लाइन के ज़रिए हमारे मोबाइल के पास सिग्नल जाता है कि हाँ जी ये वो क्या नाम है, earphone इसमें कनेक्ट हो चुका है, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर कनेक्ट होता है। उसके बाद दोस्तों इस लाइन को हम समझेंगे क्योंकि इस वीडियो का मेन मकसद ही है कि अगर आपके earphone लोगों की प्रॉब्लम आए तो आप उसको किस तरीके से सही कर सकते हो, ठीक है। पहले हम इसकी लाइन को समझ लेते हैं। तो डिडक्शन लाइन होती है, यहाँ पर इसके जस्ट सामने एक यहाँ पर यह रजिस्टर लगा रहता है। यहाँ पर क्लियर नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ड्रॉ कर दिया। इसके नीचे एक रजिस्टर और देता है, इसमें नहीं आती है, ठीक है, आप समझ लेना, इसलिए मैंने नीचे वाला भी ड्रॉ किया है।
ये इसके जस्ट सामने वाला जो रजिस्टर है वो उसके इस वाले पॉइंट पर जाती है और उसके बाद इस वाले यहाँ से आउट होती हैं। और उसके बाद हमारे इस कनेक्टर के जो दूसरे नंबर पर पॉइंट होता है, ये वाला जो कनेक्टर है इसके दूसरे नंबर पर पॉइंट है, उसमें जाती है हमारी इसकी डिडक्शन लाइन जो हमारे इस वाले पॉइंट से कनेक्ट हो जाती है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर हमारे सीसी बोर्ड में इसकी लाइन होती है, यहाँ पर दूसरे नंबर पर, ठीक है, यहाँ पर दूसरे नंबर पर इसकी डिडक्शन की लाइन होती है। पहले हम इसकी लाइन को समझ लेते हैं, उसके बाद में इसकी प्रॉब्लम और सॉल्यूशन के बारे में समझेंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इसमें वापस हमारे मेन पत्ती के ज़रिए जाती है हमारे इस वाले कनेक्टर के अंदर। इस वाले कनेक्टर में जो डिडक्शन की लाइन होती है वो ऊपर से दूसरे नंबर पर होती है, ठीक है। ऊपर से जो दूसरा नंबर है उसमें हमारी डिडक्शन की लाइन होती है, दूसरे नंबर पर डिडक्शन की लाइन। और उसके बाद दोस्तों यहाँ से जाती हैं हमारे सीधा यहाँ पर इसके पीछे की तरफ आप देख सकते हैं ये वाला हमारा चार्जिंग सेक्शन है, चार्जिंग और ऑडियो सेक्शन है यहाँ पर, ठीक है। ये हो गया हमारा ऑडियो सेक्शन और ये हमारा इसका चार्जिंग सेक्शन, ये वाला पूरा इसका चार्जिंग सेक्शन है। उसके बाद में चार्जिंग सेक्शन के इधर आप बगल में यहाँ पर देख सकते हैं, इधर जो रजिस्टर लगे हैं लाइन बाय लाइन, उसमें जो चौथे नंबर पर जो रजिस्टर है इसमें आता है हमारे इसकी डिडक्शन की लाइन। इसलिए दोस्तों वेस का मालूम होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने दोस्तों कोई भी इसमें सीसी बोर्ड भी चेंज कर दिया, और कई बार क्या होता है हमारे इसमें earphone कनेक्ट ही नहीं होता है, कोई सा भी लगा लो earphone कनेक्ट ही नहीं होता है, तो उसमें इन रजिस्टर के निकल जाने की वजह से होता है रिपेयरिंग के दौरान। तो इसलिए उसके बाद इस वाले पॉइंट पर आता है और इस वाले पॉइंट से दोस्तों इसकी सप्लाई जाती है सीधा हमारे इसमें पावर आईसी के अंदर। इस पावर आईसी में हमारी डिडक्शन की सप्लाई आती है, यहाँ से जाती है इस वाले में, और उसके बाद में उसके बाद में इस वाले साइड से, इस वाले साइड से पीछे की तरफ यहाँ पर देख सकते हैं, ये पीछे की तरफ इसमें चली जाती हैं ये वाले आ, इस रजिस्टर में, ठीक है। इस वाले पॉइंट पे जाती हैं, उसके बाद इस वाले पॉइंट पे, और उसके बाद के बाद सीधा हमारी इस पावर आईसी में चली जाती हैं। तो इस तरीके से दोस्तों हमारे इसमें डिडक्शन की लाइन होती है। तो आपको समझिए दोस्तों, अगर ये वाले रजिस्टर ख़राब हो जाता है या फिर कहीं से ग्राउंड से शॉर्ट हो जाते हैं तो फिर earphone logo की प्रॉब्लम आती है। इसलिए दोस्तों आप यहाँ पर इसके लाइन को स्टेप बाय स्टेप चेक कर सकते हैं और फिर अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के और नेक्स्ट हेल्पफुल वीडियो के साथ। और दोस्तों फिर भी अगर आपका कुछ डाउट बच जाता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।